punjab का budget session चल रहा है और इस दौरान जो है काफ़ी हंगामा सेशन में देखने को मिला है। हमारे साथ विधायक मनजीत सिंह बिलासपुर है, इनसे जानते हैं। बिलासपुर जी, आज काफ़ी नाम जो है आपका चर्चा में रहा है, काफ़ी बहस जो है वो अपोजिशन के साथ भी आप लोगों की देखने को मिली, क्या माजरा रहा?
असल ਵਿੱਚ माजरा ये है कि जो कांग्रेस वाले सुबह आते हैं, बैठकर जब स्पीकर साहब आ जाते हैं उस समय अ, हंगामा करते हैं, वो खूब ड्रामेबाजी करते हैं और नारे लगाते हैं, चले जाते हैं। हमारे मुख्यमंत्री साहब सरदार भगवंत सिंह जी मान, उनकी सोच है कि हम बोलें, हम रूलिंग वाले सभी बोलें और जो ऑपोजिशन वाले वो हमें सुने, हमें सुनकर जो हमारे नुक्स है, जो हमारी कमियां है वो निकालें। इसलिए उन्होंने, अ, मुख्यमंत्री साहब ने ताला वाला एक, अ, कंसेप्ट किया। आज वो ताला लेकर आए, स्पीकर साहब को गिफ्ट में दिया और बोला कि ये ताला जब सारे ऑपोजिशन के विधायक अंदर आ गए तो अंदर से लगा दो, ताकि वो अपनी बात करके हंगामा करके, अ, जा ना सके। क्या हुआ उसके बाद ये ऑपोजिशन वाले हंगामा करने लगे कि ता-, ताला क्यों बोला, ताला क्यों बोला, ताला क्यों बोला, ताला क्यों बोला। अ, सीएम साहब का भाव था कि सुने, लेकिन उनके पास सुनने की कैपेसिटी है नहीं और सुनाने के लिए कुछ है नहीं, इस करके उन्होंने पूरा हंगामा किया। उस, उस समय दौरान ही फिर मैंने बोला कि punjab के लोगों की राजनीति ताला नहीं है, punjab के लोगों को ताला नहीं चाहिए, काम चाहिए। punjab के युवकों को ताला नहीं चाहिए, रोजगार चाहिए, जो सीएम साहब ने चालीस हज़ार, अ, युवकों को रो-, रोजगार दिया है। punjab के किसानों को ताला नहीं चाहिए, पानी चाहिए, जो सीएम साहब दे रहे हैं। punjab के मरीजों को ताला नहीं चाहिए, उनको इलाज चाहिए, जो सीएम साहब दे रहे हैं। और punjab के बच्चों के लिए ताला नहीं चाहिए, एजुकेशन चाहिए, जो सीएम साहब दे रहे हैं। खाम खा ये अपोजिशन वाले हंगामा करते हैं, इनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं, कहने के लिए कुछ नहीं, सुनना वो, अ, सुन सकते नहीं। आज हैरानी की बात, बड़े तअज्जुब की बात कि आज हमारे डिप्टी स्पीकर साहब सरदार जय कृष्ण सिंह जी रौड़ी, उन्होंने कांग्रेस पार्टी के, अ, अ, प्रेसिडेंट अमरिंदर सिंह जी राजा वड़िंग, उनको 20 मिनट उनकी मिन्नतें की, तरले किए कि राजा जी punjab के लिए बोलो कुछ, punjab का कोई मुद्दा उठाओ, अपने हलके की बात करो। लेकिन राजा वड़िंग जी बोले नहीं, क्योंकि बोलने के लिए उनके पास कुछ नहीं।
सुन सकते नहीं, क्योंकि इलाज की बात करेंगे। आज हमारे मुख्यमंत्री श्री सरदार भगवंत सिंह जी मान, उन्होंने पूरे punjab में इलाज फ्री कर रखा है। हॉस्पिटल में टोटल टेस्ट फ्री कर दी, कर दिए, टोटल मुफ्त दवाई कर दी, मेडिसन। और जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, शिरोमणि अकाली दल की सरकार थी, वो समय साइकिल खड़ा करने का भी बीस रुपये लेते थे। ये क्या बोलेंगे? और इनके राज में punjab के जो रजवाहे टूटे पड़े थे, कच्चे थे, खराब थे, आज उन उनको ठीक बनाया गया और उनमें पानी जा रहा है। क्या बोलेंगे? इसलिए जो punjab में डेवलपमेंट हो रही है उनकी बात ये सुन नहीं सकते, इसलिए हंगामा करते और करने दो, हमें कोई परवाह नहीं इनकी।
बिलासपुर जी, उस समय ये भी बात हुई थी कि चैलेंज किया था जो प्रताप बाजवा है उन्होंने मुख्यमंत्री को कि आप जो हैं वहां से चुनाव लड़ेंगे, मैं वहीं से खड़ा होकर के चुनाव लड़ूंगा, तब बीच में आपका भी नाम आया।
ये ना बड़ी चालाकी कर रहे थे सरदार प्रताप सिंह जी बाजवा, कह रहे थे मुख्यमंत्री साहब जहां से आप लड़ोगे वहां से मैं लड़ूं, जहां से मैं लड़ूंगा वहां से आप लड़ो। उनके दिमाग में एक साजिश थी, चालाकी थी। वो वो चाहते थे कि सीएम साहब लड़े। उनको पता है, प्रताप सिंह बाजवा को पता है कि मैंने जीतना तो है नहीं, जीतना तो सीएम साहब ने, सरदार भगवंत सिंह जी मान ने, वो जीत कर लोकसभा में चले जाएंगे, हम इधर भंगड़े पाएंगे। अब पैर नहीं ना रहे भंगड़े लोग विधानसभा में। इसलिए वो चाहते थे, सीएम साहब का स्टेटस बहुत बड़ा है, सीएम साहब को punjab के लोगों ने punjab की वागडोर संभाली है, punjab को खुशहाल करने का मौका दिया है, इसलिए वो क्यों लड़ेंगे? जेकर प्रताप सिंह बाजवा चुनाव लड़ने की सीएम साहब को चेतावनी देते हैं या चुनौती देते हैं, तो 91 हमारे पास विधायक है जो उनके खिलाफ लड़ेंगे। मैं खुद लड़ने को तैयार हूं। प्रताप सिंह बाजवा जनरल है, मैं रिजर्व में आता हूं और मैं रिजर्व होने के बावजूद, एससी होने के बावजूद सरदार प्रताप सिंह बाजवा के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार हूं।
आखिरी सवाल मैं आपसे लूंगी, जिस तरह का हंगामा दूसरे दिन भी देखने को मिला है, आगे पंद्रह दिन का सेशन है, तो आपको लगता है कि विरोधी जो है इसी तरह से हंगामा करते रहेंगे?
देखो, जो आज उनके साथ हुई, मैं मेरे को लगता नहीं कि वो इतना नहीं करेंगे। हाँ, ये हो सकता है वो हो सकता है ना ही आए, क्योंकि आज जो ताले वाला कॉन्सेप्ट था वो बड़े परेशान रहे, उनको रुकना पड़ा। फिर ताले पर राजनीति की वो मैंने रोक दी कि punjab की राजनीति ताला नहीं, इस इसलिए उनके पास अब कोई है ही नहीं। हो सकता वो नहीं आते, हमें तो ऐसे लगता है। Thank you.
तो ये थे हमारे साथ विधायक मनजीत सिंह बिलासपुर, जिनका आज नाम जो है पूरा दिन सदन में गूंजता रहा है और काफ़ी बहस बहसाई जो है वो देखने को मिली है, जो विपक्षी दल था उनके साथ भी हुई है। और जो मौका है बहुत कम देखने को मिलता है जब विपक्ष जो है वो सत्ता पक्ष पर हमलावर होने की कोशिश करता है, पर सत्ता पक्ष जो है वो विपक्ष को वहीं पर रोक देता है। वीडियो जर्नलिस्ट जैसे के साथ Khabrain Abhi Tak के लिए चंडीगढ़ से हरसिमरत।